हेलो फ्रेंड्स, तो आज का ये वीडियो एक डिमांडिंग वीडियो, तो आप लोगों ने मेरे पास कमेंट किया था कि सर आप Tuberculosis के बारे में बताइए, एंटी Tuberculosis मेडिसिन के बारे में बताइए जो कि TB में यूज़ की जाती हैं। तो चलिए आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जो TB होती है जिसका पूरा नाम Tuberculosis होता है, जो कि एक तरह की सीवियर डिजीज़ है। मैं इसको सीवियर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसमें काफ़ी टाइम पहले काफ़ी सारे लोगों की जान जा चुकी थी, क्योंकि इसका ट्रीटमेंट उस टाइम पे पॉसिबल नहीं था। लेकिन अब इसका ट्रीटमेंट वो 100% पॉसिबल है। लेकिन इसका जो कोर्स है वो 5 से 6 महीने का होता है, जो कि आपको रेगुलर रखना होता है। तो ये जो डिजीज़ है ये हमारे जो लंग्स होते हैं उनको इन्फेक्ट करती है और साथ ही साथ वो अदर बॉडी पार्ट को इन्फेक्टेड कर देती है, जिसमें कि जो हमारे लंग्स वो पूरी तरह इन्फेक्ट हो जाते हैं। और ये जो डिजीज़ है ये एक तरह के बैक्टीरिया के द्वारा कॉज की जाती है, जिसका नाम है माइकोबैक्टीरियम Tuberculosis, जो कि इस Tuberculosis को कॉज करता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ सिम्टम्स के बारे में, जो कि नॉर्मली आपको कोई भी TB पेशेंट है उसमें देखने को मिल सकते हैं या उसकी शुरुआती लक्षण हम कह सकते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहला जो इसका कॉमन सिम्टम है वो इसका लो फीवर, मतलब आपको हल्का हल्का सा बुखार रहेगा जो कि 10 से 15 दिन तक रह सकता है। नेक्स्ट हमारा फीलिंग टायर्ड, तो यहाँ पे देखिए आपको जो कुछ भी अच्छा फील नहीं होगा, आपकी बॉडी पूरी तरह वीक हो जाएगी, आपको बिल्कुल टायर्डनेस सी फील होगी, आपको कोई भी काम करने की इच्छा नहीं होगी, तो ये भी एक सिम्टम है। नेक्स्ट हमारा लॉस ऑफ एपेटाइट, आपकी भूख है जो कि आपको पहले नॉर्मली लगती थी उससे आपकी भूख है थोड़ी सी कम हो जाएगी या आपको भूख लगेगी ही नहीं, तो यहाँ पे देखिए ये भी एक सिम्टम्स होता है। नेक्स्ट हमारा कफिंग, जो कि सबसे ज़्यादा बड़ा मेन रीज़न है। यहाँ पे देखिए अगर आपकी खांसी 3 से 4 हफ्ते तक लगातार रहती है तो उस कंडीशन में आपको TB होने के चांसेस पूरे पूरे होते हैं। तो इस वजह से आपको यहाँ पे जो डॉक्टर से तुरंत ही मिलना चाहिए, जिससे कि आपको ट्रीटमेंट है वो टाइम पे मिल सके। और जो सबसे ज़्यादा कॉमन सिम्टम है कि जैसे ही आपको TB होगी और जैसे ही इसका जो आप मेडिसिन लेंगे तो वैसे ही आपकी जो बॉडी है वो वीक हो जाएगी, लेकिन कुछ टाइम बाद वो ऑटोमेटिक रिकवर हो जाती है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके डायग्नोस टेस्ट के बारे में कि एक्चुअल में TB को डायग्नोस कैसे किया। तो इसको डायग्नोस करने के लिए दो प्रकार के टेस्ट किए जाते हैं। जो सबसे पहला टेस्ट है वो हमारा स्पुटम टेस्ट, तो जिसमें क्या होता है कि जो आपकी बलगम होती है उसकी जांच की जाती है। आपकी जो बलगम उसका सैंपल ले लिया जाता है, जो कि आपकी सुबह की बलगम होनी चाहिए। तो यहाँ पर उसको डिटेक्ट करने के लिए वो लेबोरेटरी में ले जाते हैं और उस पर डिटेक्ट करते हैं कि आखिरकार उसमें क्या जो बैक्टीरिया है वो ग्रोथ कर पाया है या नहीं। तो यहाँ पे देखिए अगर आपकी वो वाली रिपोर्ट नेगेटिव आती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको यहाँ पे TB नहीं है। अगर आपके वो सारे सिम्टम्स हो रहे हैं तो उस कंडीशन में आपका एक और टेस्ट किया जाता है। तो वो नेक्स्ट टेस्ट होता है वो होता है हमारा एक्सरे टेस्ट, जिसमें आपकी जो चेस्ट का एक्सरे किया जाता है तो उसके थ्रू भी जो डॉक्टर हैं पता लगा लेते हैं कि आपको TB है या नहीं। और अगर फिर भी उसमें भी आपका नेगेटिव होता है तो उसके सिम्टम्स के बेसिस पर डॉक्टर इसका ट्रीटमेंट कर दें। तो आज की इस वीडियो में वही जानने वाले हैं।
तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में कि एक्चुअल में TB में क्या ट्रीटमेंट दिया जाता है। वैसे तो गवर्नमेंट ने काफ़ी अच्छी व्यवस्था कर रखी है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में कि उसका 100% ट्रीटमेंट पॉसिबल है। तो यहाँ पे जो प्राइवेटली अगर आप ट्रीटमेंट कराना चाहते हैं तो जो डॉक्टर हैं वो कौन सी मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर दें, तो जो सबसे पहली मेडिसिन है वो हमारे Rifampcin मेडिसिन, जो कि एक तरह का कैप्सूल है, जो कि एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है, जो कि आपके TB में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती है। तो ये कैप्सूल है जो कि आपको खाना खाने से पहले लेना होता है या आप खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं, जैसा आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करें तो उसके अकॉर्डिंग आपको लेना होता है। तो अब नेक्स्ट मेडिसिन है वो हमारे Isoniazid मेडिसिन, जो कि सोलोनॉक्स के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी अच्छी ब्रांड भी है, जो कि एक तरह की एंटीबायोटिक मेडिसिन है जो कि आपकी TB के डिजीज़ में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। तो ये मेडिसिन भी आपको खाली पेट ही लेनी होती है और आपको जैसा डॉक्टर प्रिस्क्राइब करे उसके अकॉर्डिंग आपको ये टैबलेट का यूज़ करना है। तो अब नेक्स्ट मेडिसिन है वो हमारी Pyrazinamide मेडिसिन, ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल मेडिसिन है जो कि आपके TB में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती है, जो कि टैबलेट आपको हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही लेनी है और ये टैबलेट आपको हमेशा खाना खाने के बाद ही यूज़ करनी है। तो अब नेक्स्ट मेडिसिन है वो हमारी Ethmabutol मेडिसिन, जो कि कम्बट्रोल के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है, जो कि अलग तरह के डोज में आती है, जो कि ज़रूरत के अकॉर्डिंग पेशेंट को प्रिस्क्राइब की जाती है। तो ये टैबलेट भी एक तरह की एंटी ट्यूबरकुलर मेडिसिन है जो कि आपकी TB डिजीज़ में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती है और जो कि एक तरह की एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है जो कि आपके TB के बैक्टीरिया को किल करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। लेकिन ये टैबलेट आपको हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही यूज़ करनी होगी और इस टैबलेट को आपको हमेशा खाना खाने के बाद ही यूज़ करना होगा। तो ये थी कुछ चार तरह की मेडिसिन जो कि TB में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती हैं, जो कि मैंने आपको बताई हैं, जो कि काफ़ी सारे एमबीबीएस डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब भी करते हैं। और ये टैबलेट्स आपको करीबन एक महीने तक कंटिन्यू रखनी होती है। जैसे TB का वायरस धीरे धीरे कम हो जाता है वैसे ही आपकी इसको डोजेस को कम कर दिया जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कुछ इसके कॉम्बिनेशन के बारे में। तो यहाँ पे जो कॉम्बिनेशन आते हैं वो कि Rifampcin और Isoniazid का कॉम्बिनेशन आता है, जो कि R-Cinex के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो ये कॉम्बिनेशन भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है, लेकिन इनकी डोजेस में थोड़ा बहुत अंतर आ जाता है, तो इस वजह से ये कैप्सूल भी काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। लेकिन काफ़ी सारे डॉक्टर हैं उन चारों को एक साथ प्रिस्क्राइब करते हैं और यहाँ पर कॉम्बिनेशन बहुत ही कम यूज़ किया जाता है, लेकिन ये कॉम्बिनेशन भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होते हैं। अगर किसी भी पेशेंट को टैबलेट लेने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है तो उसमें ये सारे कॉम्बिनेशन प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो अब नेक्स्ट है वो हमारी TB किट, जिसमें आपको ये चारों तरह की मेडिसिन के कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं। तो यहाँ पे ये जो किट है जो कि AKT-4 के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस, जो कि अलग तरह की डोज में भी आती है और काफ़ी सारी कंपनी इसको मैन्युफैक्चर भी कर दी हैं। तो इसके अंदर आपको चारों तरह के जो मेडिसिन यूज़ की जाती है TB में, तो ये चारों तरह की इसके अंदर आपको मिल जाती है। जैसे कि इसके अंदर आपको Rifampcin है, Isoniazid है, Pyrazinamide है, Ethmabutol, ये चारों कॉम्बिनेशन आपको मिल जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। जो कि इसके अंदर आपको स्ट्रिप मिल जाती है, जो कि आपको एक दिन में एक स्ट्रिप लेनी होती है।
तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके यूज़ के बारे में कि AKT-4 की जो किट आती है उसके एक्चुअल में कैसे यूज़ करना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको एक कैप्सूल दिख रहा होगा जो कि यहाँ पे Rifampcin का कैप्सूल है। तो ये कैप्सूल आपको हमेशा खाना खाने के बाद ही लेना है और इसके अंदर आपको Pyrazinamide टैबलेट भी मिल जाती है जो कि आपको खाना खाने के बाद ही यूज़ करनी है। और बची आपकी दो टैबलेट जो कि Ethmabutol और Isoniazid, ये आपको खाना खाने से पहले ले सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे ये सारी टैबलेट आपको एक साथ ही लेनी है, आपको थोड़े थोड़े गैप के बाद इनको यूज़ करना है। लेकिन यहाँ पे ये टैबलेट आपको और जानकारी के लिए आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर मिल लीजिए। तो यहाँ पे ये थी कुछ इसके यूज़फुल कि आपको AKT-4 को कैसे यूज़ करना है। तो ये कुछ मेडिसिन जो मैंने आपको बताई हैं जो कि आपके प्राइमरी Tuberculosis में यूज़ की जाती हैं। अगर आपको पहली बार TB होती है तो उस कंडीशन में ये चार तरह की मेडिसिन है वो काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती हैं और आप चाहे तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी जा सकते हैं, वहाँ पे भी ये सारी व्यवस्था पूरी तरह से उपलब्ध है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर जो इंजेक्शन है जो कि TB में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है वो हमारा Streptomycin इंजेक्शन। अगर आपको TB पहली बार नहीं हुई है या आपको सेकेंडरी Tuberculosis है तो उस कंडीशन में आपको मेडिसिन के साथ साथ में आपको इंजेक्शन भी प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो ये जो इंजेक्शन जो कि एम्ब्रिस्टीन एस के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है, तो ये इंजेक्शन भी एक तरह का एंटीबायोटिक इंजेक्शन है जो कि आपको हमेशा इंट्रामस्कुलर ही लेना, ये आपको कभी भी आईवी नहीं लगना। बेशक ये इंजेक्शन आपको इसमें लिक्विड मिलाना होगा, इसके अंदर आपको डिस्टिल वाटर मिलाना होगा, लेकिन आपको ये हमेशा इंट्रामस्कुलर ही लेना है क्योंकि इसमें आपको स्लो रिलीज की ज़रूरत होती है TB के वायरस को किल करने के लिए। तो यहाँ पे ये आपको इंजेक्शन है, आपको सेकेंडरी Tuberculosis में ही डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। अगर आपको प्राइमरी Tuberculosis हो गया है तो उस कंडीशन में वो सारी टैबलेट्स हैं जो मैंने आपको बताई हैं चार तरह की, वही ज़्यादातर यूज़ की जाती हैं। तो ये थी कुछ मेडिसिन जो कि TB में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसी न्यू अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर लाऊं, क्योंकि आपको और नई जानकारी मिल सके।